जय गुरु जी <clears throat> मैं Dr.Anand Pradikshit आज हिंदी के उच्चारण के विषय में आपको बताने जा रहा हूँ और ये video brain train programme for UPSC and PCS के चैनल से ही अपलोड हो रहा है और किसी चैनल को ये अपलोड करने का अधिकार नहीं है। क्षेत्रवार उच्चारण अलग अलग होता है, इसलिए मैं शुद्ध उच्चारण आपको बता रहा हूँ, क्योंकि आगे हिंदी पढ़ाने में कभी भी जब मैं बोलूँगा तो आप इस चार्ट को याद रखेंगे। हिंदी अल्फ़ाबेट है ये, इसको कैसे पढ़ते हैं, क्योंकि आप लोगों में बहुत लोगों का उच्चारण गलत होता है। क्या गलत होता है वो भी बताऊंगा कि क्या गलत होता है। तो क्रम से ऊपर की लाइन से चलते हैं, कर्सर को ध्यान से देखते हुए चलेंगे। आ, ये आ है, सभी जानते हैं भाई इसमें नया क्या है, आ है, लेकिन नहीं नया है इसलिए कि ये जैसे जैसे हम पूरब में बढ़ते हैं, बंगाल की तरफ बढ़ते हैं, तो ये अ हो जाता है। बोलने में अ बोलते हैं, लिखते आ हैं, लेकिन बिहार के आगे तक जाते जाते ये अ हो जाता है। ये बड़ा आ है, इसको हम छोटा आ कहेंगे, ये बड़ा आ है। आ के ऊपर एक डंडा लगता है, मात्रा, जिसको साधारण तौर पर बच्चे डंडा बोलते हैं या पाई बोलते हैं। तो एक डंडा और लग गया, इसको डंडा कहते हैं, तो ये लग जाता है, तो ये बड़ा आ हो जाता है। छोटेपन की याद आ गई होगी। ये छोटी ई है। ई बोलते समय हमेशा हम थोड़ी देर के लिए बोलते हैं, जैसे ई, और ये ई है, ई ई, उ ऊ, ए, आई, ओ, औ। IAS एस्पिरेंट को पढ़ाना पड़ रहा है ये, क्योंकि IAS एस्पिरेंट होने से पहले आपको हिंदी शुद्ध जाननी जरूरी है, क्योंकि जिन क्षेत्रों में आप एक भारतीय भाषा के रूप में हिंदी लेते हैं या बहुत से लोग हिंदी में इंटरव्यू देते हैं। यहाँ ये भी बता दूं कि प्री प्रीत में तो भाषा लेनी नहीं होती, वो तो चूंकि टिक करने वाला होता है, गोले भरने वाला होता है, आप चाहे हिंदी में पढ़ो चाहे अंग्रेजी में पढ़ो। लेकिन मेंस में जब आप मीडियम चुनते हो, अगर आपने इंग्लिश मीडियम भी चुना है तो मेंस आप लिख सकते, वो इंटरव्यू आप हिंदी में दे सकते हैं। तो उच्चारण शुद्ध होना चाहिए, अगर उच्चारण शुद्ध नहीं है तो नंबर कटते हैं, तो ये ध्यान रखिए। ये का है, यहाँ पश्चिमी उत्तर प्रदेश में इसे कै, ख, ग, घ बोलते हैं, गलत है, बिल्कुल गलत है। पूर्वी उत्तर प्रदेश में इसे क, ख, ग, घ बोलते हैं, वो भी गलत है। न ये अ है न ये ए है, कै नहीं है, क नहीं है, ये का है, क, ख, ग, घ। अब का धन ई बराबर हो गया की। जब कभी बोलें तो छोटी ई अपने आप समझ में आ जानी चाहिए। कई बार क्लास में लोग पूछते हैं कि सर ये छोटी ई की बड़ी, ये तो बोलने से स्पष्ट है। जब मैं बोलूं कि तो ये की हो गया, छोटी ई, और जब मैं बोलूं की तो बड़ी ई हो गया। बारह खड़ी पड़ी जाती है। ऐसी का के छोटे ऊ की मात्रा लगेगी, यहाँ पर नीचे को छोटे ऊ की मात्रा लगती, इधर को जाती है छोटे ऊ की मात्रा लेफ्ट को, और बड़े ऊ की मात्रा राइट को नीचे की ओर जाती है। छोटे ऊ की मात्रा अपवर्ड्स और लेफ्ट होती है, और जब राइट वर्ड्स और डाउन जाती है तो कू होता है। कु कू, का पे छोटे ऊ की मात्रा कु, जैसे कुरूप। अब कुरूप में साफ है कि कु और रूप, ये रा है, रा पे बड़े ऊ की मात्रा लगेगी, कुरूप पा, कुरूप। का पे छोटे ऊ की मात्रा, रा पे बड़े ऊ की मात्रा, पा पे कोई मात्रा नहीं। ये खा है, गा घा, और ये है ङा, ङा, का खा गा घा ङा। अभी मैं अपनी तरफ कैमरा करूंगा तो उसके बाद मैं जैसे बोल रहा हूं उस वैसे आप भी बोलें। का खा गा घा ङा, ङा बोला जाता है तो ऊपर से होती है, नाक बजती है इसमें, ङा। च छ, इसको आप लोग जो है ज्यादातर अंगा बोलते हैं, अंगा नहीं है ये, आ तो है ही नहीं इसमें, आ है नहीं, अंगा है। जैसे बहुत से लोग स्कूल को S C H double O L school, विद्यालय, स्कूल को बहुत से लोग अस्कूल, स्कूल, उस्कूल, सकूल, ये सब बोलते हैं, गलत है ये सब। च छ ज झ, और ये है एया, एया। जैसे या बोल रहे हो, जैसे नीचे ये या है, मान लो ये बोलना है और नाक से बोलना है या, तो ये है या, चाचा जाझा या। टा ठा डा ढा अणा, ये अणा है, अणा नहीं है, आप लोग बोलते हो अणा, और कई बार कहते हो अड़ा, अड़ा नहीं है, वो अड़ा ये होता है, ये अड़ा है। पढ़ना, गिरना, पढ़ना जैसे होता है, पढ़ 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 पढ़, ये सब, ये पढ़ना वाला ढ़ा है, अणा अड़ा अढ़ा, तो तीनों में अंतर है। अणा रावण में लिखा जाता है, अणा अड़ा ढ़ा ये होता है। ये ढा है ढक्कन वाला, ढा के नीचे बिंदी तो ढा, डा के नीचे बिंदी तो अड़ा, डा के नीचे बिंदी रखी तो अड़ा हो गया। रोड लिखना गलत है, रोड होता है, तमाम सड़कों पर लिखा रहता है रोड, बुलंद शहर, शहर रोड, ड्राइवर ढाबा, ढाबा की जगह ढाबा, ढाबा नहीं होता, ढाबा होता है। ता तैथे दैथे नहीं है, तौथो तौथो नहीं है, ता थ द ध न, प फ ब भ म। देखो ता में हा मिलाओ, ता और हा मिलाओगे तो क्या बनेगा, था।
टा में हा मिलाओगे तो क्या बनेगा? टा और हा मिला के ठा। डा में हा मिलाओगे ढा। चा में हा मिलाओगे छा। का में हा मिलाओगे खा। गा में सब में हा मिलाया जा रहा है। फ़र्स्ट लेटर में जब हा मिलाते हैं महाप्राण, ये हा जो है बड़ी वैल्यूएबल है। जैसे कि अंकों में ज़ीरो, का में हा तो खा, गा में हा घा, तो ये इस तरह होता है। पा, फा, बा, भा, मा, य, र, ल, वा वा, शा। ये शलजम है। जब कभी बोले शा, सीटी निकले मुँह से तो शलजम वाला शा। जब सीटी ना निकले शा, षटकोण। और जब सरोते वाला सा सा, दांतों के पास जीभ आ जाए सा, शा शा, सा, हा, क्ष। ये के एस एच है अंग्रेज़ी में, क्ष, त्रा, टी आर ए, त्रा, ज्ञा, जी वाई ए होता है और कुछ लोग जे एन ए लिखते हैं इंग्लिश में, ज्ञान, जैसे ज्ञान को लिखते हैं जे एन ए एन, क्ष, त्र, ज्ञान। तो ये अल्फ़ाबेट है। अब मैं कुछ शब्द बोलूँगा तो आप उच्चारण समझ जाएँगे कि कैसे है, कैसे कैसे नहीं, ये आपको अभी क्लियर हो जाएगा। जब मैं मुँह से जब बोलूँगा तो आप ध्यान से देखेंगे। तो मैं अब बोलने जा रहा हूँ इसको, तो कैसे बोलते हैं? आ आ, ई ई, मुँह वैसे ही रहेगा, ई ई, उ ऊ, ए, आई, ऊपर लग गया, आई, ओ, औ, अंग, अह, अंग, अह, का, ख, ग, मुँह बिल्कुल वैसे ही रहेगा। ये पांच, ये जो बोलते हैं जैसे पांच पांच का होता है, किसी किसी में कुछ ज्यादा कम होता है। क, ख, ग, घ, तो आप देख रहे हो मुँह बिल्कुल वैसे ही बना हुआ है। चा, छा, जीभ दांतों के ऊपर आती है, मसूड़ों पे आके लगती है। चा, छा, ज, झ, या, टा। अब टा में विशेष तरह से जीभ, जीभ लगती है जाके, टंकार होती है। टा, ठा, ड, ढ, णा। अब णा के साथ में रा और ढा, ये मिले हुए अक्षर हैं। ता, था, द, ध, न, एक ही जगह बोले जा रहे हैं, सबकी जगह एक ही है। ये कहां कहां से बोले जाते हैं इसके लिए व्याकरण में अलग है। कुछ तालव्य होते हैं, कुछ दंत्य होते हैं, कुछ ओष्ठ होते हैं वगैरह, ऐसे करके आगे। आज तो मुझे उच्चारण बताना है पहले। पा, ओठ मिलते हैं इसमें, पा, फ, ब, भ, मा, सब में होठ मिल रहे हैं। या, रा, ला, वा, या, रा, ला, वा। वा थोड़ा अलग हुआ प्रयास इसमें, वा का प्रयास अलग है। अब शा ध्यान से समझो, इसमें बहुत गलती करते हो। शा शलजम वाला, शा षटकोण वाला, सा सरौते वाला, शा शा सा हा, क्ष क्ष त्र ज्ञ, क्ष त्र ज्ञ। ये हिंदी वर्णमाला है, अल्फाबेट है। एक बात जरूर ध्यान रखिए, हिंदी पढ़ते समय वो जो हिंदी का मजाक बनाते हैं लोग, आप मत बनाइए कभी। रेलवे प्लेटफॉर्म को धुक धुक मंडल या सिगरेट को धूम दंड पंड का फलान डमाका ऊट पटांग वाया चीजें कहने की जरूरत नहीं। ये हिंदी नहीं है, हिंदी का मजाक बनाना है। हिंदी का मजाक बनाना, अगर मैं हिंदी का मजाक बनाता हूं तो इसका मतलब मैं अपनी माँ को गाली दे रहा हूं, माँ का मजाक बना रहा हूं। ये मातृभाषा है, इस पर हमें गर्व होना चाहिए, न कि मजाक बनाना। थोड़ी सी अंग्रेजी पढ़ के हिंदी का मजाक बनाने लगते हैं, बहुत बड़ी गलत बात है। भारत ऐसा देश है जहां हम सांस्कृतिक रूप से इतने पिछड़े हुए हैं कि हम 22 भारतीय भाषाएं होते हुए संविधान में 23वीं से काम चलाते हैं अंग्रेजी से। ये हमारे लिए शर्म से डूबने की बात है कि हम अंग्रेजी से काम चला रहे हैं। ये शर्म से डूबने की बात है, गर्व की बात नहीं। लेकिन हमारे यहाँ इन क्षेत्रों का तो मैं जानता हूँ, बाकी क्षेत्रों का मुझे नहीं पता कि यहाँ पर बच्चों को बचपन से बिल्कुल अनपढ़ फैमिली होगी, ना पढ़ी लिखी, बिल्कुल ही सामान्य परिवार होगा, लेकिन बच्चे को बचपन सिखाते हैं, बेटा वाटर कहाँ है, बेटा नोज कहाँ है, लिप्स कहाँ है, आईज कहाँ है। बेटा नोज आईज सीख रहा है, आंखें और ओंठ और उसको जो है पानी नहीं पता। तो ये इससे ज्यादा निकृष्टता और गुलामी दूसरी कुछ नहीं हो सकती। हिंदी पर गर्व करिए। मैं हमेशा देखता हूं इनवेरिएबली आज दिन तक इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट में कॉन्फिडेंस लेवल ज्यादा होता है और हिंदी मीडियम का स्टूडेंट मरा गिरा सा अपने को फील करता है। पता नहीं क्यों करता है, मुझे नहीं समझ में आता। क्या पढ़ते नहीं हो क्या? मैं हिंदी मीडियम से हूँ, यूपी बोर्ड से हूँ और मुझे इसका गर्व है कि मैं यूपी बोर्ड से हूँ। पीसीएस में चार बार मैं सिलेक्टेड हूँ, मुझे कोई समस्या नहीं है। और ना अंग्रेजी में समस्या है, सात भाषाओं को विशेषज्ञ हूँ मैं, बाकायदा डिग्री डिप्लोमा सब हैं, ग्रेजुएशन तक कर रखा है लैंग्वेजेस मैंने। मुझे कोई दिक्कत नहीं है, नाम मात्र के लिए कोई समस्या नहीं है। भाषा को मैं भाषा के तौर पर पढ़ता हूँ, भाषा को माँ नहीं मान लेता। मौसियों को माँ नहीं बनाया जाता, वरना आप माँ पर क्या बीतेगी अगर हम मौसी को माँ बना लें। सोचो, अगर किसी व्यक्ति की मौसी से उसका पिता शादी कर लेता है तो उसकी माँ पर क्या बीतेगी कि मेरी बहन ही मिली थी शादी करने के लिए, जो घर में सौत बिठा ली। यही हाल हम कर रहे हैं, हम अपनी मौसी को माँ बना रहे हैं। यानी सीधी सीधी बात यह है कि अंग्रेजी को हम अपनी मातृभाषा के तौर पर स्वीकार कर रहे हैं। ये लगता है कि जैसे अंग्रेजी हमारे रक्त में घुली बसी है, और इससे ज्यादा निकृष्ट बात हिंदुस्तानी के लिए, हिंदी भाषी प्रदेश वालों के लिए, बाकी की बात मैं उनकी भाषा के लिए करता हूं। अगर आप बंगाली हैं तो बंगाली आपकी मातृभाषा है, अगर आप गुजराती हैं तो गुजराती आपकी मातृभाषा है। अंग्रेजी क्यों बना रहे हो भाई? ठीक है, टेक्निकल टर्म्स नहीं मिलते, हम पढ़ ले रहे हैं, एज ए लैंग्वेज पढ़ ले रहे हैं, कोई समस्या नहीं है।
लेकिन अगर पढ़ ले रहे हैं तो उसको माँ थोड़ी बना लेंगे। वो मेरी माँ नहीं हो सकती, मेरी माँ हिंदी रहेगी, मेरी मातृभाषा रहेगी, मेरे प्रदेश की जो भाषा वो रहेगी। तो ये गर्व भाव आपके अंदर होना चाहिए। लेकिन मैंने हमेशा देखा है कि जब भी मैंने पूछा है, कोई स्टूडेंट यहाँ आया है क्लास में और मैंने पूछा है तुम्हारा मीडियम क्या है, क्वेरी में आया, तो उसने बड़ी शर्मिंदगी से कहा अगर हिंदी हुआ तो वो सर हिंदी है, हिंदी है, बस ऐसे ही करते रहोगे तो बस खाली हिंदी की दशा तो तुम ही ले जाओगे, सीधे तारणहार तुम ही हो, ले जाके उसको झोंक दोगे। ये स्थिति है। ये और ऊपर से उच्चारण नहीं सीखते, टीचर सिखाते नहीं क्योंकि उन्होंने नहीं सीखा, संस्कार हिंदी के इतने बुरे पड़े हुए हैं जिसकी कोई लिमिट नहीं है। अब मैं आपको कुछ शब्द पढ़ के अभी आगे बताऊंगा, उनको मैं दिखा नहीं रहा, मैं पढ़ के सिंपली बता रहा हूं। मैंने पहली बात तो ये आप लोगों को डिक्शनरी नहीं मिलती, मैं आपको बता दूं, विक्शनरी के नाम से है। आप जब सर्च करेंगे तो विक्शनरी इंग्लिश में सर्च करेंगे तो H I dot W I K W I K T I O N A R Y Wiktionary dot O R G, बस इतने से मिल जाएगी आपको। इसके अंदर हिंदी हिंदी शब्दकोश सर्च कर लीजिए। हिंदी हिंदी शब्दकोश में मैंने आ खोला हुआ है, खाली आ, आ पर ही बहुत सारे हैं। इसमें सब कुछ लिखा हुआ है कि अंक, जैसे अंक पुल्लिंग है और इसका अर्थ गोद है, क्रोड है। अब मान लो क्रोड नहीं पता तो कहाँ पे ढूंढना पड़ेगा। क्रोड का मतलब होता है क्रोड, मैंने बोला क्रोड, जैसे क्रोध बोलते हैं तो क्रोड है ये। क्रोड का मतलब क्या होता है? ट्रांसफार्मर की कोर होती है जो, ये कोर ही क्रोड है। संख्या सूचक चिन्ह भी है अंक zero one two three four five ऐसी। अंक की तरह से एक शब्द हुआ अंकुर, अंकुश, अंग। मैं सही से ही बोलता चल रहा हूं, आप समझते जाओ, आइडिया लग जाएगा आपको क्या लिखा है। अंत, अंतरंग, ऊपर बिंदियां हैं दो। अन, जब मैंने बोला अन तो अंग, आ के ऊपर बिंदी रख दो। अंतरंग, अन माने आ पे बिंदी, ता माने कोई बिंदी नहीं, रंग रा पे बिंदी, अंतरंग यानी आ पे बिंदी, ता पे नहीं, रंग पे बिंदी, गा पे नहीं। अंतर, कई बार पूछते हैं लोग कि सर ता पे बिंदी रखें कि आप, अब इससे ज्यादा और क्या हो सकता है, बचपन से कुछ पढ़ाया नहीं गया। अंतर, अंतर का मतलब ये सीधे अन बोला ना तो आप पे बिंदी रखो, अंतर में ता पे क्यों होगी बिंदी, हो नहीं सकती ना। अंतरिक्ष, अंतरराष्ट्रीय, अंतिम, सब में आप बिंदी। अंदर, अंधकार, अंधा, अंश, अकड़ना में कोई बिंदी नहीं। अकाल, अकेला, अक्ल, अक्सर, अक्षर, अक्षर है, अक्षर नहीं है ये। कुछ लोग क्षत्रिय को छतरी छतरी कहते हैं, छतरी वाला छा कहते हैं। नो, वो छतरी तो वो है जो छतरी लगाते हैं, वो क्षत्रिय वालाक्षा नहीं है, वो छतरी है।
उसका अच्छा है, वो छा यो यो करके जो बनता है वो वाला है। अखबार, अखरना, अखबार में खा के नीचे बिंदी होती है, अखरना में नहीं होती। अखाड़ा, अगर, अगरबत्ती, अगला, अगाध, अग्नि अग्नि। जब भी कभी आधे अक्षर में छोटी की मात्रा लगी होती है तो पहले लगती है। अग्नि, ना पे छोटी की मात्रा लगी है, पहले आधा अक्षर आ गया तो ना के पहले आधा गा लिखा जाएगा, गा, और छोटी की मात्रा उसके पहले लगेगी। अग्नि लिखना सबको आता है, मैं बोलना बता रहा हूं। अग्नि, अजगर, अजायब घर, अटकना, अड्डा, अतिथि, अदालत, अधिवेशन, अधिसूचना, नोटिफिकेशन, अधिसूचना। उच्चारण बोलने में अगर मुंह बनता है तो बनाओ। इंग्लिश बोलने में फैशनेबल ढंग से जो इंग्लिश बोलते हैं मुंह कैसा बनाते हैं, इंग्लिश टीचर्स को देखो जो इंग्लिश स्पीकिंग सिखाते हैं, नेट पर हैं, मुझसे जब पूछते हो तो मैं उन्हीं को सजेस्ट करता हूँ, बहुत अच्छा सिखाते हैं जो मैम सिखाती हैं वहाँ, बट काफ़ी मुंह बना के बोलती हैं, तो हिंदी भी मुंह बनाओ, सही बोलने के लिए तो मुंह बनाना पड़ेगा। अध्यादेश, अध्यादेश, अनाथ, अनाथालय, अनावरण, अनुक्रमणिका, बड़ा शब्द है अनुक्रमणिका, अनुक्रमणिका, किसी क्रम, कोई क्रम सूची बनाई जाती है, अनुक्रमणिका। अनुवाद, अनुसार, अनुसूचित, अनुसूची, अन्याय, अन्याय नहीं है, अन्याय, अपराह्न, हा आधा पहले है ना बाद में है, अपराह्न लिखा जाता है। अफसर, अफीम, अभयदान, अभिनंदन, अभिप्राय, अभिभावक, अभियान, अभियुक्त, अभिलाषा, अभिलेख, अभिशाप, अभिशाप, अभिशाप। जब शा शा बोला गया तो शलजम वाला है। अब अभ्यांतरिक माने इंटरनल, अभ्यांतरिक, भा आधा या पूरा बड़ा आ। अमावस्या, कई लोग बोलते हैं अमावस्या, अमावस्या नहीं है, अमावस्या। देखिए कुछ कुछ क्षेत्र जो होते हैं, क्योंकि मेरा वीडियो तो हिंदुस्तान में बहुत दूर दूर तक लोग देखते हैं और कुछ लोग विश्व के बाहर, मतलब हिंदुस्तान के बाहर भी देखते हैं, विश्व के अन्य देशों में भी। आप सबके उच्चारण अलग अलग प्रकार के होते हैं। मेरे बड़े प्रिय शिष्यों में असम के, बंगाल के, गुजरात के, उड़ीसा के भी लोग हैं काफ़ी, तमिलनाडु, बॉम्बे वगैरह सभी स्थानों से हैं। तो आप लोगों का उच्चारण अलग अलग होता है। एक्चुअली कई जगह पर शा है ही नहीं, वहां सा निकल निकलता मुंह से। असम से जब बोलते हैं तो नेचुरल रूप से, प्राकृतिक रूप से जो मुख मुद्रा बनी होती है तो वो शा नहीं निकलता। ये ये जो मेरा पार्ट है वो हिंदी प्रदेशों के लिए है खास करके, क्योंकि उनको एग्ज़ाम में हिंदी लेनी है। असम वाला असमिया लेगा, बंगाल वाला बंगाली लेगा, वो ये उच्चारण नहीं कर पाएगा, कर ही नहीं पाएगा, क्योंकि बंगाली जो व्यक्ति है तो उसको उसी प्रकार से बोलना आता है। हम लोग अपने तरीके से बोलते हैं, तो आ को अ बोलना स्वाभाविक है, वो गलत नहीं है, क्योंकि उनके अल्फ़ाबेट में इसी प्रकार से है, असमीज अल्फ़ाबेट में इसी प्रकार है। देखो बंगाली अल्फ़ाबेट जिस तरह से हो जाती है, असम की उससे थोड़ी सी ऊपर उठ जाती है, और उसके बाद अगर हम देखें कि उड़ीसा वगैरह में देखें तो अल्फ़ाबेट उस तरह से हो जाती है, बदलती चली जाती है। देखें तो बड़ा मतलब एक बड़ा प्यारा सा एक हमें एक एवोल्यूशन नजर आता है कि कैसे कैसे कहाँ कहाँ अल्फ़ाबेट कैसे बदलती है, अक्षर कैसे गोल गोल हो जाते हैं, उड़िया के अक्षर कितने गोल गोल से हो जाते हैं, गोल मटोल से, बड़े प्यारे से लगते हैं देखने में। और बंगाली अक्षर जो है अपने आप में एक चित्रकला सी लगती है देखने में, असमीज में नीचे की तरफ आते चले जाते हैं यूँ इस तरह से। ये मैंने लैंग्वेज में जानता नहीं हूँ, बंगाली तो मैं जानता हूँ लेकिन बाकी मैं नहीं जानता, लेकिन मुझे मैं अक्षर देखता रहता हूँ, मुझे अक्षरों में बड़ा बड़ा ही आनंद मिलता है देख के कि ये अक्षर कैसे हैं, तो कहाँ कहाँ कैसे कैसे बदलते हैं। तो नेचुरली उस प्रदेश के लोग इस तरह हिंदी नहीं बोल पाएंगे, तो उनको नहीं कहा जा रहा है, ये केवल जो है उनको कहा जा रहा है जो यूपी, एमपी, राजस्थान, बिहार, छत्तीसगढ़ वगैरह, उत्तराखंड वगैरह यहाँ के लोग जो हैं जिन्हें हिंदी लेनी है एग्जाम में और जिन्हें UPPCS में हिंदी का कंपलसरी पेपर देना है। अराजकता, अर्चना, ऊपर रा, जब भी कभी रा को र करके बोला जाए, र इस तरह से, तो अर्चना, अर्चना, अब ऐसे बोलते नहीं है, अर्चना हो जाता है, तो रा गायब सा हो जाता है। एक्चुअली रा को खाने की आदत होती है, रा गायब हो जाता है, खा लिया जाता है, अर्चना, तो इसमें रा नजर ही नहीं आ रहा। लेकिन अचना बोलें अगर तो समझ में आ जाता है कि रा है कहीं ना कहीं अर्चना बोलने में। और अगर आ और रा अलग लिखें और चा और ना अलग लिखें तो आ रा चा ना, तो आराचना हो गया, जो अलग हो गया। तो ये सब है। अर्थ, अर्थ बिगड़ के अर्थ हो जाता है। अर्थशास्त्र, ऊपर रा चढ़ा हुआ, अर्थशास्त्र, अर्ध, अर्धमासिक, अर्धांगिनी, अर्पण, अलंकरण, अलंकरण माने लंग ऊपर कर दिया, लंका, तो लाप बिंदी लगेगी। इसमें क्या पूछना है कि का पे बिंदी है कि ला पे बिंदी है, सीधी बात है, कैसे बोलते हो, जैसे बोलते हो वहां बिंदी है। अलंकरण, हमने ला बोला होता खाली, आ ला बोला होता अल, तो ला पे बिंदी नहीं होती। ला के ऊपर अंग की बिंदी इसलिए है कि अलंकरण, अलंकार, अलग, अलता, अल्बम, अलता होता है जो लाख से बना हुआ लाल रंग जो स्त्रियां पैरों पर लगाती हैं। अलमारी में आधा ला नहीं है। अलापना, गाने के समय लंबा स्वर खींचना। अलौकिक, एक हिंदी में चीज़ नहीं है जो अब अडॉप्ट हो गई है, जैसे पॉकेट लिखते हैं तो पॉकेट लिखने में यों बनाने लगे हैं, चंद्र बिंदु में जैसा बनाते हैं चंद्र बिंदी न रखो यों, तो पॉकेट, लॉकेट, रॉकेट, ये शब्द हिंदी में उच्चारण नहीं है। हिंदी में है या तो पोकेट है, पोकेट, या पौकेट है, पापे औ की मात्रा या ओ की मात्रा है, पोकेट, पौकेट। लेकिन अंग्रेजी में P O C K T pocket है। तो पॉकेट लिखने के लिए हम यों लगाते हैं पापे, ये हिंदी का नहीं है, ये हिंदी में ले लिया गया है क्योंकि सही उच्चारण करने के लिए जरूरी है, तो हमने पॉकेट ले लिया उसको, लॉकेट, रॉकेट उसको ले लिया। तो ये बोलने के तरीके हैं। हिंदी को अंग्रेजी की तरह से ना बोलें। हिंदी को अंग्रेजी में एक स्टाइल है जो बोलने का, जो टाको ठा बोलने का स्टाइल है, तो वो नहीं। लेकिन आजकल अब मजबूरी है, स्कूलों में ऐसा सिखाया जा रहा है। अब बच्चे, हम लोगों ने अगर यूपी बोर्ड में अगर अंग्रेजी सीखी, अच्छे टीचर थे हमारे सिखाने वाले, आजकल की तरह नहीं है। जैसे बहुत से स्कूलों में ना अंग्रेजी सिखाते हैं ढंग से, ना हिंदी सिखाते हैं, मतलब यूपी बोर्ड के स्कूलों में। लेकिन मुझे हिंदी सिखाने वाले, अंग्रेजी सिखाने वाले बहुत बेहतरीन टीचर्स थे, उन्हीं की देन है, जो भी हूँ उन्हीं की देन है। तो उन्होंने ये बात बराबर बताई कि इस तरह से अंग्रेजी बोलना हमें कतई शोभा नहीं देता, कि हमारे लिए उचित नहीं है। लेकिन आजकल यही माना जाता है, जैसे यह है कि अगर जो बच्चा अंग्रेजी स्कूल में पढ़ता है और जो यूपी बोर्ड के स्कूल में पढ़ता है, अगर उसको कम ऑन बोलना है तो कम ऑन बोलने में हम लोग तो कहेंगे यूपी बोर्ड से कम ऑन, वो कहे खम ऑन खम ऑन, तो वो का को खा बोलना, ये अगर हिंदी प्रदेश के हम रहने वाले हैं तो हम अपने प्रकार से ही बोल पाएंगे। हमारी मुखमुद्रा उसी प्रकार बनी, हम अंग्रेज नहीं हैं, हम लंदन के रहने वाले नहीं, हमारा जन्म वहां नहीं हुआ है, तो हम खम ऑन खम ऑन करके जबरदस्ती अगर बोलते हैं। एक बच्ची को मैंने देखा यहाँ पर नोएडा के एक बड़े बेहतरीन स्कूल में, मेरा पोता भी उसी में पढ़ता है, तो उसमें वो पढ़ती, उसने उसका वीडियो वो दिखा रहे थे उसके पेरेंट्स, तो इस कदर मुझे लग रहा था ये तो बिल्कुल अमेरिकन बच्ची है, एकदम छोटी सी बच्ची है। मैंने फोटो भी डाली है जिस जिन बच्चों के साथ में फेसबुक पर, वो बिल्कुल अमेरिकन की तरह बोल रही है। तो होता ये ना कि हमारे संस्कार जो हैं वो उसी तरह पड़ने लगते हैं, और इसीलिए फिर आगे चल के ये होता है कि जनरेशन गैप्स और तमाम सारी चीज़ें पैदा होती हैं। खैर वो इशू लंबा है, भाषा से जुड़ा है हालांकि, नो डाउट भाषा से हर चीज़ जुड़ी होती है। नैडल ने, नैडल की थ्योरीज, सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म की, हर्बर्ट मीड की थ्योरी, ब्लूमर की थ्योरीज हैं, ये तमाम थ्योरीज हैं। मुझे भाषाई सिद्धांत मुझे बड़े प्रिय हैं। भाषा से हम पता नहीं क्या क्या एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो वही बात मैंने आपको बताई कि लैंग्वेज सीखने में बड़ा वास्तव में ध्यान देना चाहिए। लैंग्वेज संस्कार है, भाषा माँ है, मातृभाषा है। इसीलिए क्या होता है कि जब हम पराई माँ को माँ कहने लगते हैं तो राष्ट्रभक्ति तो आती ही नहीं है, अपनी मातृभक्ति भी नहीं आती है। हम मदर्स डे कहने पर उनके सेलिब्रेट जरूर कर लेते हैं, लेकिन सच बात यह है कि हिंदुस्तानी सभ्यता में, संस्कृति में मदर्स डे की जरूरत ही नहीं है। मातृ दिवस तो रोज आता है, बच्चा बाहर से आता है, माँ की गोद में लेट जाता है, रोज मदर्स डे है, हर समय मदर्स डे है, हमें जरूरत नहीं है। वहां इसीलिए पड़ती है जरूरत क्योंकि एक अलग टाइप की संस्कृति हम लोग पैदा कर रहे हैं। तो हमें ज़रूरत महसूस होती है कि हम भी एक बार बताएँ कि हमारी माँ ये भी है, ये भी है। असली माँ तो हमारी अंग्रेज़ी हो गई है। अंग्रेज़ी को ही हमने अंग्रेज़ी संस्कार, अंग्रेज़ी सभ्यता सब कुछ जो है उसी को माँ बना लिया है और अपने पिताजी को एक एक और पत्नी सौंप दी है। लेकिन सच बात यह है कि हमारी माँ तो हमारी माँ है, उस माँ को हम भूल जाते हैं। तो इसलिए हिंदी को कम से कम वो दर्जा जो मातृभाषा का है उसको उससे विरत मत करिए। हिंदी को ये मत करिए। अंग्रेज़ी स्कूल में पढ़ने का मतलब है अंग्रेज़ी एक टूल के रूप में है, खाली एक उपकरण के रूप में है, इससे ज़्यादा हैसियत किसी भाषा की नहीं होनी चाहिए कि मैं उसको इसलिए पढ़ता हूँ क्योंकि उसमें फिजिक्स अच्छे से समझ में आती है। That's all, nothing. Allahabad university में जब मैंने डीफिल किया तो वहाँ का नियम था कि केमिस्ट्री में डीफिल तभी करेंगे जब जर्मन लैंग्वेज में डिप्लोमा हो। मुझे पता नहीं था, मैंने सुना था कि एक फॉरेन लैंग्वेज में डिप्लोमा होना चाहिए, तो एमएससी करते हुए मैंने फ्रेंच में कर लिया। जब मैंने डीफिल में एडमिशन लिया तो पता लगा केमिस्ट्री वालों को कंपलसरी है कि वो जर्मन में डिप्लोमा करेंगे, तो जर्मन भी करना पड़ा। तो ये चूँकि कंपलसरी था कि जर्मन में करना, तो ऐसा तो नहीं है कि जर्मन को मैं माँ बना लूँगा अपनी। मैंने जर्मन सीखी, उससे जर्मन से मैंने टेंथ पास किया, जर्मन से मैंने ट्वेल्थ पास किया, जर्मन से मैंने बीए किया, ये सारे काम किए प्राइवेट तौर पर पढ़ते हुए। डिप्लोमा नहीं किया, डिप्लोमा तो फ्रेंच से किया था। जर्मन मुझे मज़ा आने लगा, तो जब इतना अच्छा आनंद आया तो मुझे लगा कि इससे तो मैं एमए कर लूँगा, बट मैं नहीं कर पाया एमए, तब तक नौकरी लग गई, नहीं कर पाया। तो फैक्ट ये है ना कि हम माँ थोड़ी बना लेंगे किसी चीज़ को। हम ये थोड़ी कहते हैं कि फिजिक्स हमारी माँ है कि केमिस्ट्री हमारी माँ है। ठीक है भाई, ये सब सब्जेक्ट है, English is a subject, English is a medium, but it can not be our mother. तो हिंदी मीडियम वालों को मैं एक बात ही कहता हूँ कि आप हीन ग्रंथि से ना हो, लेकिन कम से कम हिंदी का सम्मान तो कर लो, हिंदी प्रॉपर तो बोल लो। हिंदी नहीं प्रॉपर बोलते हो आप लोग, पश्चिमी उत्तर प्रदेश वाले भी नहीं बोलते हैं, पूर्वी उत्तर प्रदेश वाले भी नहीं बोलते हैं। तो इसलिए हिंदी कम से कम प्रॉपर बोलिए, ढंग से बोलिए। ऐसा नहीं कि सेंट्रल यूपी वाले ही सही बोलते हो, <laughs> ऐसा नहीं है। सेंट्रल की भाषा तो कन्नौजी और फर्रुखाबादी और ग्वालियरी वो सबका मिक्सचर है। हर एक जगह की भाषा अपने चारों ओर का मिक्सचर होती है। मैं तो सेंट्रल यूपी का ही हूँ, इटावा बेसिकली हमारा है प्लेस जो है। तो ऐसा नहीं है कोई कि वहाँ पर शुद्ध खड़ी हिंदी हम लोग बोलते हो, सब कुछ बैठी बैठाई और बिगड़ी वो बोली कहलाती है। बोली का आनंद अलग है, मैं कभी किसी में बताऊँगा बोली के ऊपर, बोली का आनंद अलग है अपना। बोली बड़ी ही भावशाली होती है, बहुत ही अधिक भाव होते हैं। बोली में जो शब्द हैं उनके इतने गहरे अर्थ होते हैं जो खड़ी बोली में नहीं है। आप खड़ी बोली में ट्रांसलेट नहीं कर सकते। तमाम फीलिंग्स हैं जो आपकी अपनी भाषा की हैं, अपनी बोली की हैं, जो क्षेत्रीय बोली होती है, जो ग्रामीण बोली होती है, उसका एक एक शब्द बड़े भारी पैराग्राफ का अर्थ रखता है। <laughs> ये होता है। तो ये तमाम सारे शब्द ऐसे हैं। तो ये बड़ा व्यापक शब्द है। मैं हिंदी में ऑथेंटिक वे में आपको बता रहा हूँ, क्योंकि मेरे जो सात पीजी हैं उनमें हिंदी भी एक है। मैंने हिंदी से भी पीजी किया है और रिसर्च पेपर्स मैंने लिखे हैं, तो इसलिए वो ज्ञान भी आपको यदा कदा मैं देता रहूँगा। जब भी कभी जितना UPSC के काम आने वाला है, तो वो जब मेरा मन होता है तो मैं मैं सिर्फ अपने मन का गुलाम हूँ और दूसरे किसी का नहीं। या मैं तुम सबके जो हमारे यूट्यूब बच्चे हैं उनके स्नेह का गुलाम हूं, उनके प्रेम का गुलाम हूं, उस ईश्वर परमपिता का तो हूं ही। लेकिन बस ये प्रेम निश्चल होना चाहिए। ये प्रेम मेरी तरफ से निश्चल है, ये प्रेम आपकी तरफ से भी निश्चल है, यही बात है। कल किसी ने पूछा था कि बेटियों से नाराज़ क्यों हो गए, मैं बेटियों से नाराज़ नहीं हूँ, बस सिंपली इतना है कि मैंने एक इश्यू पूछा था, बेटियों ने चुप्पी साध ली, कोई जवाब नहीं दिया, जिन्होंने दिया भी तो नेगेटिव दिया, तो मुझे लगा कि आज के समय में बेटियों को समझाना असंभव है। जैसे वो कहा था डॉन को पकड़ना <laughs> मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है, तो बेटियों को समझाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। तो व्यर्थ है समझाना, कोई फायदा नहीं है, समझाया जा ही नहीं सकता। तो इसलिए जो चीज़ समझाई नहीं जा सकती उस तरफ उपेक्षा। मैंने नियम बनाया मैत्री, करुणा, उपेक्षा और इन तीन चीज़ों को करते हुए मुदिता। मैत्री ठीक है, मैत्री माने सबसे समान स्नेहपूर्ण व्यवहार। करुणा अगर आपको नहीं समझ में आता तो आप पर करुणा कि ईश, हे ईश्वर इनकी बुद्धि को फेरो, इनकी बुद्धि को सही करो जिससे इन्हें समझ में आ जाए। उपेक्षा जब फिर भी नहीं समझ में आता तो उपेक्षा इग्नोर करो, जिन लोगों को मैं ब्लॉक करता हूं तो उपेक्षा, क्योंकि इन तीन का पर्पज है मुझे मुदित रहना है, मुदित रहना है, ब्लिस में रहना, आनंद में रहना, दैट्स ऑल, सिंपल सी बात। तो आज का पार्ट यहीं तक। Thank you very much, God bless you. Hindi का अपमान ना करें और ज़बरदस्ती किसी और की माँ को अपनी माँ ना कहें, आपकी माँ को बुरा लगेगा। जो मातृभाषा है हिंदी आपकी, उसको बुरा लगेगा। Thank you very much.